स्टूडेंट्स, हम देख रहे हैं 2024 एग्जाम के लिए sample paper number one English subject का। तो ये आपका सैंपल पेपर नंबर वन है इंग्लिश सब्जेक्ट का। इसके अलावा और भी जो सैंपल पेपर है इंग्लिश सब्जेक्ट के वो आपको आने वाले समय में मिल जाएंगे। सैंपल पेपर नंबर वन का Solution हम कंप्लीट देखने वाले हैं। इससे पहले हमने बायोलॉजी का सैंपल पेपर नंबर वन कंप्लीट करा दिया है, ठीक है। तो आपको जिसको भी बायोलॉजी देखनी है तो बायोलॉजी भी, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है आपको। बायोलॉजी का पेपर भी हमने दे दिया है, तो वो भी सैंपल पेपर आप चेक कर सकते हैं, ऑलरेडी अवेलेबल है सैंपल पेपर नंबर वन, इसका भी हमने अवेलेबल करा दिया है, एक दिन पहले करवा दिया था। आज देख रहे हैं सैंपल पेपर नंबर वन इंग्लिश का, इसके कंप्लीट Solution की बात करेंगे। यहाँ पर जो आपका पहला सेक्शन रहेगा प्रोस का, इसमें reading comprehension, language study, summary और माइंड मैपिंग रहेगा। यहाँ पर जो है रीडिंग एक्सट्रैक्ट की बात करते हैं, ठीक है। तो the young liftman in a city office who threw a passenger out of his lift the other morning and was fined for the offence was undoubtedly in the wrong. तो ये वाला पैराग्राफ आपको याद आ गया होगा। आपका चैप्टर नंबर टू है ऑन सेइंग प्लीज़, वहाँ से ये लिया गया है पैराग्राफ। तो इस पैराग्राफ को पढ़ने के बाद में आपको इसके क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। ये पैराग्राफ आपके सामने है, इस तरह का ये पैराग्राफ है। इस पैराग्राफ को पढ़ने के बाद में आपको पहला जो क्वेश्चन पूछा गया है उसका आंसर देना है। आंसर क्या, क्वेश्चन क्या पूछा गया है, from the sentences given below rewrite the false sentences correctly. तो आपको जो इसमें फॉल्स सेंटेंस है उसको रीराइट करना है, इसमें जो भी गलत है उसको आपको सही करना है। पहला जो है the liftman invited invited passenger into the lift. तो लिफ्टमैन ने क्या इनवाइट किया था पैसेंजर को, तो ये हमारा जो है फॉल्स स्टेटमेंट है, उसने इनवाइट नहीं किया था, तो हमारा फॉल्स स्टेटमेंट ये वाला है। If you knock down a burglar the law will acquit you. तो यहाँ पर जो पूछा गया है, बोला गया है यदि आप किसी चोर को मार गिराते हैं या मार देते हैं तो कानून आपको बरी कर देगा। बिल्कुल सही बात है। तो ये स्टेटमेंट तो आपका सही नहीं है, ठीक है। स्टेटमेंट ये आपका जो है फॉल्स नहीं है, आपका फॉल्स जो है मैंने टिक कर दिया है। आपका तीसरा जो है इसमें there is no legislation against bad manners. अब यहाँ पे बोला गया है बुरे अगर आप आचरण करते हैं तो इसके विरुद्ध जो है कोई भी कानूनी कार्रवाई नहीं होती है, तो ये भी बात सही है, तो इसलिए ये भी हमारा आंसर नहीं है। The complainant had to pay a fine.
The complainant had to pay a fine, भाई कंप्लेंटेंट ने तो जिसने कंप्लेंट किया था उसने फाइन पे किया था क्या? तो नहीं, लिफ्ट मैन ने किया था। तो यहाँ पर जो है ये स्टेटमेंट आपका जो है क्या है, फॉल्स स्टेटमेंट है। तो इसको हम करेक्ट कर लेते हैं। तो फर्स्ट और फोर्थ नंबर जो है आपका फॉल्स स्टेटमेंट है, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया false statement first and fourth. अब करेक्ट स्टेटमेंट बनाना है इसको। तो लिफ्ट मैन इन्वाइट नहीं किया था, उसने पैसेंजर को थ्रू कर दिया था, तो हम बता देंगे the lift man threw the passenger out of the lift. और फोर्थ स्टेटमेंट जो है इसमें जो कंप्लेंट करता है उसने फाइन नहीं भरा था, भरा किसने था? The lift man had to pay fine. तो यहाँ पे कंप्लेंटेंट के जगह क्या आ जाएगा, लिफ्ट मैन आ जाएगा। तो यहाँ पर ये आपके दोनों आंसर्स हो जाते हैं इसके, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया, what explain what the lift man wanted the passenger to do and the immediate consequence. तो यहाँ पे आपको बताना है कि बताए कि लिफ्ट मैन यात्री से क्या चाहता था, जो वहाँ पर आया था पैसेंजर से क्या चाहता था और उसका तत्काल परिणाम क्या हुआ। तो पैसेंजर जो है जब एंटर करता है तो वो कहता है टॉप, ठीक है, और लिफ्ट मैन चाहता है कि वो टॉप ना कह के कृपया टॉप कहे, यानी कि ऊपर प्लीज़। तो पैसेंजर जो है रिफ्यूज़ कर देता है, मतलब पैसेंजर जो कृपया बोलना नहीं चाहता है, मना कर देता है। तो लिफ्ट मैन जो है उसको ऊपर ले जाने के बजाय जो है वो लिफ्ट से बाहर फेंक देता है, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो गया। अगला जो इसका थर्ड पार्ट है उसको देखते हैं, उसमें जो क्वेश्चन पूछा गया उसके आंसर्स को हम बात करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, choose the word from the box given below and complete the table. यहाँ पे आपको टेबल को कंप्लीट करना है, ठीक है, ये टेबल कंप्लीट करना है, ये जो दे रखी है आपको। लीगल ऑफेंस, जो आपका कानूनी अपराध जो होता है वो बोला गया है लीगल ऑफेंस, ठीक है, यानी कानूनी अपराध, और मोरल ऑफेंस यानी कि आपका नैतिक अपराध क्या होता है। कानूनी अपराध मतलब जिसमें आपको सज़ा हो जाएगी, नैतिक अपराध जिसमें सज़ा नहीं होती है। जैसे यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया है कि अगर आप बर्गलरी करते हैं यानी कि सेंध लगाते हैं, चोरी करते हैं, तो ये क्या होता है, ये आपका लीगल ऑफेंस कानूनी अपराध है। मॉरल ऑफेंस में र्यूड बिहेवियर यानी कि आपका व्यवहार जो है र्यूड रूड है, यानी कि अशिष्ट व्यवहार है आपका, शिष्ट व्यवहार नहीं है, अशिष्ट व्यवहार है, तो ये मॉरल ऑफेंसेस के लिए सजा नहीं होती है। तो इस तरह से आपको डिस्कस कर्टेसी और वॉयलेंस और असॉल्ट एंड बैटरी और यहाँ पे आउटनेस जो है इसको भी आपको बताना है। तो देखिए पहला जो है आपका ये क्या होता है, ये डिस्कर्टेसी जो है ये आपका असभ्य होता है, ठीक है। असभ्यता, असभ्यता तो जो है मोरल में आ जाएगा, इसके लिए तो असभ्य है तो आपको कौन जो है अपराधी घोषित कर सकता है, कोई कानून आपको दंड नहीं दे सकता है। वॉयलेंस अगर आप करते हैं यानी कि हिंसा करते हैं तो आप जो है लीगल ऑफेंस कर रहे हैं। असॉल्ट एंड बैटरी कर रहे हैं यानी कि आप जो है हमला और मारपीट कर रहे हैं, तो ये भी आपका लीगल ऑफेंस हो जाएगा। और हॉस्टिनेस जो मतलब है, इसका मतलब क्या होता है आपका, इसका मतलब होता है आपका अहंकार टाइप, तो जो अहंकार या अभिमान, तो ये भी आपका जो है मोरल ऑफेंस है। अगर आपको अहंकार है, अभिमान है, तो आपसे जो है कोई भी कानूनी कार्रवाई आपके ऊपर नहीं कर सकता। तो यहाँ पर हमको यही चीज़ जो है अलग-अलग करके लिखनी थी। तो लीगल ऑफेंस में आपको मैंने बता दिया, ठीक है। तो लीगल ऑफेंस में जो है सेंध आ जाएगा, ठीक है, असॉल्ट एंड बैटरी आ जाएगी, वायलेंस आ जाएगा, और बाकी बचे हुए मोरल में आ जाएंगे जिसके लिए कोई सज़ा नहीं होती। इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, have you come across a person who is always polite and helpful. अगर आप, क्या आप मतलब किसी ऐसे आदमी के कांटेक्ट में आए हैं जो हमेशा जो है पोलाइट है और हेल्पफुल है? अगर है तो describe him her and your reactions to him her. तो उसके प्रति जो है आपको अपना विचार जो है, अपनी प्रतिक्रिया देनी है सीधी सीधी, ठीक है, डिस्कस करना है उसको। आप ऐसे किसी व्यक्ति से मिले हैं जो आ, हमेशा विनम्र या मददगार है या मददगार रहता है, उसके प्रति अपनी प्रतिक्रियाओं का वर्णन आपको करना है, ठीक है। तो आप किसी की भी कह सकते हैं, मैंने जैसे अपना एक हमारी बिल्डिंग का वॉचमैन के ऊपर जो है मैंने यहाँ पे आप सॉल्यूशन दिया है, वो हमेशा जो है विनम्र है, मददगार है, और जो विशिष्ट नागरिक होते हैं, वरिष्ठ नागरिक होते हैं, बड़े नागरिक होते हैं, उनकी कारों से बाहर निकलने या लिफ्ट में आने जाने में वो मदद करता है। तो ये सब चीज़ें इसमें लिखी गई है, तो इस तरह से आप अपना आंसर दे सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, जैसे मुझे लैंग्वेज स्टडी है, do as directed में है, तो लैंग्वेज स्टडी में do as directed में क्या क्वेश्चन है आप देखिए। सबसे पहले सबसे पहले जो है आपसे पूछा गया है, choose the correct option as the answer to the following sentences. तो the law will protect me, तो choose the correct passive form of the sentence. Passive form आपको इसका सेंटेंस का the law will protect me का आपको पैसिव फॉर्म निकालना है, इसका पैसिव फॉर्म आपको बताना है, ठीक है। तो इसका पैसिव फॉर्म हमें देखना पड़ेगा कि इसका पैसिव फॉर्म क्या होगा। यहाँ पे हमारा मी जो है ये आई में कन्वर्ट हो जाएगा, तो यहाँ पे मी की जगह आई आ जाएगा, और विल है, ठीक है, तो आई के साथ विल भी आ जाएगा, प्रोटेक्ट का थर्ड फॉर्म आ जाएगा प्रोटेक्टेड, और the law की जगह क्या आ जाएगा, बाय the law आ जाएगा, मैं आगे बाई लग जाएगा। तो आप देख सकते हैं I will be protected by the law, तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही है, I will be protected by the law. तो ये I will protect ये तो गलत हो गया, the law will protect ये भी गलत हो गया, I will been नहीं होगा, will be होगा, I will be protected by the law, ये आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, the law does not compel me to say please, choose the correct interrogative sentence.
इंट्रोगेटिव है तो इसमें डज जो है आपका ये हेल्पिंग वर्ब में आ जाएगा आपका, बाहर की तरफ स्टार्टिंग में डज आ जाएगा, तो डज वाले डज नॉट नहीं आएगा, इसमें डज है ही नहीं तो ये भी गलत है, इसमें डज है और इसमें नहीं है ये भी गलत है। तो यहाँ पे does the law compelled compel me to say please, ये आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, इसमें क्या पूछा गया, add prefix to form the antonyms. आपको जो है प्रीफिक्स लगाना है जिससे ये जो है विलोम शब्द बन जाए। वॉयलेंस का नॉन वॉयलेंस हो जाएगा, प्रीफिक्स आपने नॉन लगा दिया। रीजनेबल का जो है अनरीजनेबल हो जाएगा, यू एन जो है इसमें आपका प्रीफिक्स हो गया। डिफाइनाइट का जो है इनडिफाइनाइट हो जाएगा, ये आपका प्रीफिक्स हो गया आगे वाला। और मोरल का इमोरल हो जाएगा, ये आपका प्रीफिक्स हो गया। तो इस तरह से ये चारों के आंसर्स आपको देने थे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें language study do as directed में आपका आ गया क्वेश्चन। यहाँ पूछा गया है floods have been far more destructive, choose the correct transformation of the above sentence into the simple present tense. Simple present tense की बात कर रहा है ये, तो सिंपल प्रेजेंट में क्या हो जाएगा, इसमें हैव तो आएगा नहीं प्रेजेंट में, ठीक है, विल नहीं आएगा, ये विल आपका फ्यूचर में हो जाएगा। Flood is far more destructive, is भी नहीं आएगा, फ्लड जो है इसमें फ्लड्स है तो इस फ्लड्स के साथ इज नहीं आएगा। और आपका flood have been, have been तो ये वाला है ही आपका जो है, इसमें हमें प्रेजेंट टेंस में लेना है, प्रेजेंट टेंस में हैव नहीं आता, ये भी गलत हो जाएगा। विल तो आपका फ्यूचर में हो गया, तो floods are far more destructive जो है ये आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पे पूछा गया है today tourism in India is capable of catering to a variety of sectors and tourist interest. Choose the correct transformation of the above sentence using the modal auxiliary can. Modal को यूज़ करना हमें, कैन को यूज़ करना है, उसके बाद जो है इस सेंटेंस को जो है सही करना है, ठीक है। इसमें देखो कहीं भी कैन यूज़ नहीं है और हमें जो है यहाँ पे कैन का यूज़ करना है। इस कैन का यूज़ करके जो है जो सेंटेंस बनेगा उसे हमें बताना है। जब हम इसको ट्रांसफॉर्म करेंगे तो देखिए today tourism in India is capable, अब यहाँ पे इज़ आया है, इज़ हटा देंगे तो जहाँ पर हमारा इज़ है उसको हटा करके कैन लिख देंगे और कैन के बाद में आपका जो आ जाएगा क्या हो जाएगा ये देखना है। India can capable of catering, तो यहाँ पे कैपेबल जो है क्योंकि कैन आ रहा है तो कैपेबल आपका हट जाएगा, ठीक है। कैन आएगा, कैन अगर लगा देंगे तो कैपेबल जो है आपका मिस हो जाएगा, कैपेबल रहेगा नहीं, ठीक है। तो जिसमें जिसमें कैपेबल है उसको हटा देते हैं, कैपेबल नहीं रहेगा तो ये कैपेबल में सी ऑप्शन भी नहीं आएगा और डी ऑप्शन भी नहीं आएगा। कैपेबल तो आपका आएगा ही नहीं क्योंकि कैन हम लगा रहे हैं।
अब बचता है दो सेंटेंस, जब हम कैन लगाएंगे तो ये कैटरिंग की जगह कैटर हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है कौन सा ऑप्शन है कैटर वाला, ये वाला, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन भी गलत है, बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। The tourist ignore the sleepy town of Rajpura या Rajpur. Choose the correct transformation of the sentence beginning with the sleepy. The sleepy से जो है हमें इस सेंटेंस को बनाना है। The sleepy, the sleepy से बनाना है तो the sleepy town हो जाएगा, the sleepy town of Rajapur, the sleepy town of Rajapur. और यहाँ पर जो है इग्नोर्ड है, the sleepy town of Rajapur, सब में the sleepy town of Rajapur है, वॉज जो है इसमें ऑफ राजापुर आएगा तो वॉज वाला तो हो गया गलत। अब तीन बचे, the sleepy town of Rajapur, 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 ठीक है। यहाँ पर जो है हैज़ नहीं आएगा क्योंकि आपका यहाँ पर इग्नोर्ड है तो वॉज आ जाएगा, was ignored by the tourists. तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, बाकी सारे ऑप्शंस गलत है, ठीक है। यहाँ पे जो है इग्नोर्स नहीं आएगा, ठीक है, प्रेजेंट टेंस नहीं बनेगा क्योंकि यहाँ पर आपका इग्नोर्ड है, ये ध्यान रखना है आपको। और नीचे यहाँ पर इग्नोर्ड है लेकिन हैज़ नहीं आएगा इसमें, ठीक है ना, क्योंकि ये इग्नोर्ड जो हैज़ नहीं आएगा, यहाँ पे वॉज आ जाएगा, वॉज जो है सही आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन का। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, spot the error, today till today I have not find a better way. तो यहाँ पे जो हमारा क्या आंसर हो जाएगा, till today I have not find का क्या हो जाएगा, फाउंड हो जाएगा, ए बेटर वे, ठीक है, ये हमारे को सही करना था, तो ये आंसर हो गया। नेक्स्ट जो पार्ट है, read the following extract and complete activities given below. अब यहाँ पर जो है आपको दे रखा है ये पैराग्राफ, ठीक है, और इस पैराग्राफ को पढ़ने के बाद जो एक्टिविटीज़ हैं इससे कंसीडर की जाएंगी वो हमें बताने हैं। तो उस एक्टिविटीज़ को देखते हैं हम और उसके सॉल्यूशंस को देखते हैं। Read the following statement and write down two statement which explain the theme of the extract. इस थीम, इस एक्सट्रैक्ट की जो थीम है वो कौन से दो स्टेटमेंट के थ्रू जो है हमें पता चल रही है। अगर आपने स्टेट ऊपर वाला जो पूरा का पूरा एक्सट्रैक्ट पढ़ लिया है, समझ लिया है, पॉज करके पढ़ लो, और पढ़ने के बाद अगर आपको समझ में आ जाएगा तो आपको पता चलेगा कि Indian moms are happy about proto fascist parenting techniques. तो ये जो है सेकंड आपका जो है इसमें आ जाएगा सही थीम, ठीक है। और दूसरा the father is dominated by ITM, ये भी आपका इसमें आ जाएगा। तो सेकंड और थर्ड जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, ये वाला और ये वाला, ठीक है, सेकंड और थर्ड, ये आपका आंसर हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे, Complete the following sentence, Indian mothers are called tiger moms because. तो क्यों कहलाएंगी ये टाइगर मॉम्स, इसके रीजंस आपको लिखने हैं पैराग्राफ के अकॉर्डिंग, तो मैंने लिख दिया है। They are dominating and very ambitious for their children, ये पहला ऑप्शन हो जाएगा। दूसरा कारण आप दे सकते हैं they are very strict and have rigid rules and schedules for their children, ठीक है। तो ये दोनों ऑप्शंस जो है आपके करेक्ट हो जाएंगे, जो कि यहाँ पे फिलअप्स में आपको भरना था। नेक्स्ट जो ए थ्री पार्ट है उसकी बात करते हैं। यहाँ पे पूछा गया है आपसे, these Indian moms can be seen everywhere ensuring that their child is a combination of Einstein, Sachin Tendulkar, Bobby Fischer और Picasso and Yehudi Menuhin. Not to forget Bill Gates and Aishwarya Rai और Tom Cruise. The sentence implies that Indian mother, अब कंप्लीट करना है इस पैराग्राफ को। The sentence implies that Indian mother are ambitious for their child's success, they have high expectations and want their children to excel in every field. They also want their child to follow in the footstep of famous personalities and make a name for himself और हरसेल्फ। जो है इस सेंटेंस को हम कुछ हम इस तरह से करेंगे। बाकी आप अपने शब्द भी लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि जो मैंने लिखा है बिल्कुल आप ऐसा का ऐसा लिख दें। नेक्स्ट जो पार्ट है पर्सनल रिस्पॉन्स का एक्सप्लेन करना है, whether you side with Indian moms और वेस्टर्न मॉम्स। अब आपको अपना रिस्पॉन्स देना है, पर्सनल रिस्पॉन्स है, आप अपनी मर्जी से लिख सकते हो और मैंने जो है अपनी मर्जी से लिखा ही है, तो इस पर्सनल रिस्पॉन्स का आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट जो ए फाइव है इसमें आपका do as directed है। इसमें जो दिया गया है she talks of a regime where kids practice the piano और violin for hours without compelling complaining. Rewrite the sentence using simple past tense in it. Simple past tense को आपको यूज करना है। सिंपल पास्ट टेंस करेंगे तो she talked of a regime where kids practised the, देखो सिंपल पास्ट टेंस की बात करें तो प्रैक्टिस का प्रैक्टिसाइज्ड हो जाएगा द पियानो और violin for hours without compelling complaining, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। Choose correct question tag. Occasionally he blurts out his views. अब यहाँ पे कौन सा आ जाएगा, तो डजेंट ही, क्योंकि आपका ही ब्लिट्स आउट्स है तो यहाँ पे डजेंट ही आ जाएगा, क्योंकि ये ही की बात कर रहा है, ठीक है। डज ही नहीं आएगा, ठीक है, डज ही नहीं आएगा इसमें, डजेंट ही आएगा, क्योंकि हम जो क्वेश्चन टैग यूज में हमेशा नॉट की बात होती है, ठीक है, तो डजेंट ही आ जाएगा, सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा आपका। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है give one word for the following from the passage. अब ये पैराग्राफ आप जब पढ़ लोगे तो इसमें जो है नॉट सुफिशिएंटली स्ट्रिक्ट, इसका मतलब आपको बताना है नॉट सफिशिएंटली स्ट्रिक्ट जो है ये वर्ड क्या मीन करता है आपके लिए, ठीक है। इसके बाद जो दूसरा है उसको भी बताना है, तीसरा है उसका भी बताना है। एक वर्ड जो है आपको बताना है जो कि पैराग्राफ में ही मिलेगा आपको, तो पैराग्राफ से ही बताना है, यानी कि पर्याप्त रूप से जो सफिशिएंट नहीं है, स्ट्रिक्ट नहीं है, यानी कि पर्याप्त रूप से जो सख्त नहीं है, उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं लैक्स। लैक्स मतलब होता है ढीला, ठीक है। Speak in a weak voice, यानी कि धीमी आवाज़ में बोलना, तो उसको क्या बोलते हैं, ब्लिट। ब्लिट मतलब होता है मिमियाना, फुसफुस करना। और उसके बाद जो है सुपर प्रेस्ड लाफ, यानी कि हम कह सकते हैं दबी हुई हंसी, दब चुपचाप हंसते हैं ना धीरे धीरे खु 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 करके, तो दबी हुई हंसी को बोलते हैं कोटले, ठीक है। तो कोटले हो जाएगा इसका आंसर। दबी हुई हंसी या कोटले भी हंसना ही होता है। और कॉजिंग डिस्कशन और आर्गुमेंट, यानी कि चर्चा या तर्क वितर्क करना, तो उसका मतलब प्रोएक्टिव होता है, प्रोएक्टिव होना, ठीक है। अपने मतलब उस चर्चा और तर्क वितर्क करना, यानी उसके लिए उत्तेजित रहना, उसके लिए सक्रिय रहना, तो प्रोएक्टिव हो जाएगा। ये हमारे जो है ये सारे के सारे आंसर हो गए। अब आते हैं नेक्स्ट जो ए सेवन है उसकी बात करेंगे, सॉरी बी पार्ट आ जाएगा समराइजिंग का। तो यहाँ पे summary of the above extract आपको लिखना है, Chinese mom, western moms, Indian moms और इंडियन फादर्स, सबको मिला करके। तो इसका टाइटल हमने अपने हिसाब से दे दिया, आप चाहे तो अपनी मर्जी से द टाइगर मॉम्स, ठीक है, इस तरह से लिख दिया हमने इसका टाइटल। और उसके बाद जो है इसकी समरी छोटी सी दे देंगे, मैंने अपने हिसाब से समरी लिखी है, आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं समरी के पैटर्न को। माइंड मैपिंग का जो है यहाँ पर दिया गया है, you are planning to have a party, complete the mind mapping frame design the same. यहाँ पर जो है आपको ये दिया गया है पूरा का पूरा, ठीक है। और इसमें जो है माई पार्टी है थीम आपकी, ठीक है, माइंड मैपिंग का है। इसमें जो क्वेश्चन जो आपको दिए गए हैं यहाँ पर क्या क्या आ सकता है ये ऑप्शंस आपको बताने हैं। अब जब आप देखोगे ये पूरा का पूरा मैप, जिसमें माई पार्टी वाला जो ये मैप है, इस मैप में आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी, वो क्या है वो समझिए। यहाँ पर सारी चीज़ें इसने अपने हिसाब से दे दी है। अब जो ब्लैंक स्पेसेस है ना, यहाँ पर आपको चूज़ करना है वो बेस्ट शब्द जो आप जो है मानते हैं कि इसमें आना चाहिए। ऐसा ज़रूरी नहीं कि जो मैं बता रहा हूँ वही आने चाहिए, लेकिन लगभग लगभग आना चाहिए। यहाँ पे है क्लब हाउस, तो माई पार्टी है, ठीक है। तो माई पार्टी जो है इसमें क्या हो गया, फूड ड्रिंक हो गया, ठीक है, भोजन और पीना, ठीक है। इसमें क्या हो सकता है, होम फूड और क्या हो सकता है आपका, कैटर्स हो सकता है जो हम बाहर से बुला सकते हैं, घर का खाना या बाहर का रेस्टोरेंट भी लिख सकते हैं, ठीक है, कैटर्स भी हो सकता है, रेस्टोरेंट्स भी हो सकता है। माई पार्टी, यहाँ पे फ्लावर्स और बंटिंग्स है, फूल और झालरें हैं। तो यहाँ पर जो फूल और झालरें किस काम आती है, तो यहाँ सजावट के, तो यहाँ पे सजावट वाला ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे सजावट के लिए हम लिख देंगे। अब माई पार्टी में म्यूजिक है, हिंदी और क्या हो सकता है, अंग्रेजी हो सकता है, तो हिंदी और इंग्लिश हो सकता है। माई पार्टी में डैश डैश है और यहाँ पर देखो क्लोज टू होम है, क्लोज टू होम है तो क्या है ये?
तो हम क्लोज टू होम क्या है, क्लब हाउस है और नियर बाई होटल है, तो यानी कि माई पार्टी जो है नियर टू होम होगा, ठीक है। या फिर हम कह सकते हैं कार्यक्रम का स्थान जो होगा, माई पार्टी जो है उसका यहाँ पे कार्यक्रम स्थान लिख सकते हैं। माई पार्टी अबाउट थर्टी, तो फ्रेंड्स हैं, कॉलेज कलीग्स हैं, ठीक है, और क्या हो सकते हैं, तो यहाँ पर जो है दोस्त आ गए और जो है आपके सहकर्मी आ गए, बच्चे क्या फैमिली बची है ना, रिश्तेदार बची है, तो रिलेटिव्स लिख सकते हैं इसमें। और अबाउट तीस, लगभग तीस हैं, तो क्या है ये, ये सारे के सारे क्या हैं आपके अतिथि हो गए, ठीक है। तो इसको हमें भरना है। अब इसको देखिए किस तरह से भर देंगे, यहाँ पर देखिए माई पार्टी उसका वेन्यू है, क्लोज टू होम है, क्लब हाउस है, नियर बाई होटल हो सकता है। हमारे गेस्ट जो आएंगे वो कितने हो जाएंगे, लगभग अतिथि कितने हैं, तीस हैं, और तीस में कौन कौन से हो सकते हैं, फ्रेंड्स होते हैं, रिलेटिव हो सकते हैं, कलीग्स हो सकते हैं। माई पार्टी जो है फूड ड्रिंक है, इसमें होम फूड हो सकता है, कैटर्स हो सकता है, रेस्टोरेंट हो सकता है। डेकोरेशन में जो है फ्लावर्स हैं और बंटिंग्स है, क्योंकि मैंने बताया था फ्लावर और बंटिंग किस काम आते हैं, डेकोरेशन के। म्यूजिक जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों हो सकता है। तो इस तरह से जो है ये हमारा पूरा का पूरा फ्लो चार्ट या फिर जो है हमारा डायग्राम जो है ये बन जाएगा, ठीक है। क्लियर हुआ ये माइंड मैपिंग का। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड वाला, सेक्शन टू का, पोइट्री सेक्शन से लिया गया है। इसमें एक्सट्रैक्ट दिया गया है, इस एक्सट्रैक्ट को पढ़ना है। उसके बाद जो है क्वेश्चंस के आंसर आपको देने हैं। इसमें आपको जो पहला इसका पार्ट पूछा गया उसकी बात कर लेते हैं। ये आपका एक्सट्रैक्ट है, इसमें फाइंड करना है ए वन बात में, ए वन पार्ट में फाइंड टू एक्सप्रेशन और phrases which denote going away from the stanza one, पहले स्टैंजा से एंड स्टैंजा टू, दोनों से ही बताना है आपको। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया इज ऑलमोस्ट ओवर, यानी कि जो है गोइंग अवे यानी खत्म होने वाला, पास हिज वे यानी कि वो भी खत्म हो चुका है, ठीक है। स्टैंजा टू से वैनिश इन द थ्रोंग, ठीक है, ये भी हो जाएगा, और रस्ट अलोंग। तो ये दोनों को दोनों स्टैंजा आपने पढ़ लिए तो उसमें से ये पैराग्राफ में से निकाल के लिखने थे। एक्सप्लेन करना है, डैश वाज इट वेल और sorely spent, explain the meaning and give illustration. तो इसका जो है आपको पोएट के बारे में बता करके जो है पूरा का पूरा बता देना है, जो कि मैंने यहाँ कंप्लीट आंसर दिया, इसको आप एकदम पढ़ करके याद करें। यदि आप कोई भी पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं, Solution पीडीएफ, जो भी सब्जेक्ट आप देख रहे हैं इस चैनल के माध्यम से, तो Solution पीडीएफ आप किसी भी सब्जेक्ट का Solution पीडीएफ जो आप वीडियो देख रहे हैं तो उसके लिए आप जो है फिफ्टी रुपीज़ पे कर सकते हैं। आपके पास मीडियम जो रहेगा वो आप फ़ोन पे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, फ़ोन पे कर सकते हैं आप, या फिर आप जी पे कर सकते हैं, गूगल पे कर सकते हैं, ठीक है। इन दोनों के लिए जो नंबर रहेगा ये कॉमन नंबर है, ये नंबर रहेगा आपका eight four six nine zero double two five six eight, ठीक है, ये नंबर रहेगा।
नंबर इधर लिख देता हूँ, eight four six nine zero double two five six, ठीक है। तो ये नंबर जो है आपका रहेगा। इस पे जैसे ही आप अपना पीडीएफ प्राप्त करने के लिए जैसे ही कोई पेमेंट करते हैं तो आप उसका स्क्रीनशॉट जो है हमें भेज देंगे व्हाट्सएप नंबर पे, तो स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा व्हाट्सएप पर, ठीक है। तो आप जो पीडीएफ लिखेंगे, बायोलॉजी का चाहिए, केमिस्ट्री का चाहिए, फिजिक्स का चाहिए, जिस भी ईयर का चाहिए, जो भी आपने सॉल्यूशंस देखे हैं playlist चेक कर लीजिए, उसमें जो भी सॉल्यूशंस हैं उनके सभी के सॉल्यूशंस के आपको पीडीएफ दे दिए जाएंगे। यहाँ पर इस पर्सनल रिस्पॉन्स के क्वेश्चंस आ गए। Describe the various way you use to greet your elders, ठीक है। तो आप वेरियस वे अपनी मर्जी से बता सकते हैं, मैंने अपने हिसाब से दिया हुआ है। नेक्स्ट जो पार्ट है आपका पोएटिक डिवाइसेस में, तो इसमें आइडेंटिफाई करना है जो इसमें पोएटिक डिवाइसेस है उसमें क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा क्वेश्चन है इसमें हमारे एग्जाम्पल देना है इसका, तो यहाँ पर जो हमने इसका एग्जाम्पल दिया है। फिर आपका पोएटिक क्रिएटिविटी जो है, compose four to six lines of your own good deeds. Good deeds पे जो है आप अपनी मर्जी से कोई भी आपको फोर टू सिक्स लाइन करना है, तो कम से कम चार लाइन तो आपको लिखनी है, मैंने अपने हिसाब से जो है ठीक किया है। अप्रिशिएशन की बात करते हैं, रीड करना है इस एक्सट्रैक्ट को और इसकी अप्रिशिएशन, अप्रिशिएशन को जो है हमें लिख देना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये एक्सट्रैक्ट है आपका, ये देख लीजिए एक्सट्रैक्ट को आराम से। और इसके बाद जो है इसके अप्रिशिएशन को कैसे लिखना है, जिसमें आपको ये फॉलोइंग पॉइंट्स को जो है मतलब आपको जो है यूज़ कर लेना है। ज़रूरी नहीं है कि आप लिखो कि अबाउट द पोएम और टाइटल, थीम, फिर आप चाहो तो लिख सकते हो। मैंने ऐसा भी वीडियो बनाया है जिसमें about the theme, poem, poetries, devices, special features, value, message, opinion of the poem, तो ये आप कंप्लीट भी लिख सकते हो, इस तरह से भी लिख सकते हो। जिसमें पहला जो आपका आ जाता है अबाउट द पोएम और टाइटल, ये सारा का सारा इसमें दे दिया। दूसरा जो है इसमें थीम आ जाएगी, देखो यहाँ पे थीम लिखा हुआ है, तो आप जो है इसको आगे भी लिख सकते हो, इसको हेडलाइन भी बना सकते हो आपकी मर्जी से। तो इस तरह से ये सारा का सारा मैंने जो है यहाँ पे दे दिया है। क्लियर। इसमें जो पोइटिक डिवाइसेस हुई हैं उनको भी हमने बता दिया है, कौन कौन सी स्टांजास है, कितनी लाइन्स में है, ये सारे के सारे मैसेज क्या कन्वे करती हैं ये। इसके और ऑप्शन में अगर आप ये नहीं लिखना चाहते हैं, आप नहीं चाहते हैं कि ऐसा अप्रिसिएशन आप लिखें, तो आपको दूसरा अप्रिसिएशन मैंने लिख दिया है, आप चाहें तो ये अप्रिसिएशन भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों ही अप्रिसिएशन है। आपका पहला अप्रिसिएशन ये है, अगर आपको ये अच्छा लगता है तो इस तरह का अप्रिसिएशन लिखिए, अगर आपको ये वाला अप्रिसिएशन अच्छा लगता है तो आप ये वाला अप्रिसिएशन लिख सकते हैं। तो दोनों ही अप्रिसिएशंस मैंने अपने हिसाब से बनाए हैं, आप अपनी मर्जी से चेंज कर सकते हैं। सेक्शन थर्ड जो है राइटिंग स्किल की बात करें तो यहाँ पर जो है कोई भी आपको एक जो है अटेम्प्ट करना है, ठीक है। और ऑप्शंस बहुत मिलेंगे आपको, तीन ऑप्शंस मिलेंगे। ड्राफ्ट करना है विजुअल मैसेज को, ठीक है, कि आप जो है कोई पर्सनल वर्क है और आप जो है अपने रूममेट के बर्थडे पार्टी को जो है क्या कर रहे हैं, मिस कर रहे हैं, छूट जाएगा आपसे, तो आपको एक मैसेज देना है रूममेट को।
क्या रीज़न है वो भी बताना है आपके एब्सेंस का, पार्टी में नहीं आ रहे हो तो क्या रीज़न है। और पार्ट में अगर आप ये नहीं करना चाहते तो ये कर सकते हैं स्टेटमेंट ऑफ पर्पज़ वाला, जिसमें आप जो है परस्यू करना चाहते हैं आपका करियर म्यूज़िक और डांस में, और आप जो है किसी well known music and dance academy Mumbai में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो उसके लिए जो है आपको जो है एक छोटा सा स्पेसिफिक पर्पज़ बताना है स्टेटमेंट करके, ठीक है। इसके अलावा जो अगर आप ये भी दूसरा भी नहीं करना चाहते तो तीसरा कर सकते हो आप ग्रुप डिस्कशन वाला, जिसमें आपको बोला गया है कि आप जो है पार्टिसिपेंट्स बहुत सारे हैं और इवेल्युएटर भी है इसमें, ठीक है। और जो है आपका टॉपिक रहेगा द बेनिफिट्स ऑफ ट्रैवलिंग। इसमें कुछ पॉइंट्स जो हैं इसमें एक्सपोजर टू डिफरेंट कल्चर्स और sign scene beauty, good pass time और इंक्रीज इन नॉलेज, ये सारे पॉइंटों को कंसिडर कर लेना है। द बेनिफिट ऑफ ट्रैवलिंग के बारे में जो है आपको क्या करना है, ग्रुप डिस्कशन करना है तीन चार आदमियों का नाम लिख करके। तो सारे क्वेश्चंस में से कोई भी आप कर सकते हो। जैसे पहला पार्ट जो है ड्राफ्ट करना है वर्चुअल मैसेज को, तो यहाँ पर जो है आप विजुअल और वर्चुअल मैसेज जो है आप बता सकते हैं, जैसा कि मैंने दे दिया कि अपने हिसाब से पार्टी में क्यों नहीं आ रहे, कि अंकल जैसे फादर का फ़ोन आया था, अंकल का एक्सीडेंट हो गया तो मुझे हॉस्पिटल जाना पड़ा, तो ये सारी चीज़ें मैंने इसमें कारण दे दिया। इसके और पार्ट में था स्टेटमेंट ऑफ पर्पज़ वाला, तो स्टेटमेंट ऑफ पर्पज़ आप अपनी मर्जी से लिख सकते हैं, बाकी मैंने अपनी मर्जी से लिखा है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। स्टेटमेंट ऑफ पर्पज़ आपको देना था कि जो है आप जो है क्या है कि म्यूज़िक और डांस में इंटरेस्टेड हैं और आप जो है एक मुंबई के किसी इंस्टीट्यूट में जो एडमिशन लेना चाहते हैं, तो उसका स्टेटमेंट ऑफ पर्पज़ बनाइए। इसमें ग्रुप डिस्कशन में जो है बेनिफिट ऑफ ट्रैवलिंग क्या क्या हो सकती हैं, उसके लिए जो है तीन चार लोगों के बीच में जो है यहाँ पे संवाद होगा। तो ग्रुप डिस्कशन के बारे में जो हमें इवेल्युएटर को भी लेना है, ठीक है। फिर अदिति को ले लिया, अदिति ने बोल दिया, फिर कुछ जय ने बोला, उसके बाद में ऋचा ने बोला, मंजीत ने बोला, फिर माया ने बोला और फिर ऋचा ने बोला, फिर अदिति ने बोला और इवेल्युएटर ने लास्ट में बोला कि कंक्लूड करिए, तो कंक्लूड करने के लिए मंजीत ने बोला। तो इस तरह से आप जो है इन लाइनों को लिख सकते हैं। अटेम्प्ट एनी वन, अब आपको यहाँ पे भी कोई एक ही अटेम्प्ट करना है, इसमें भी और पार्ट में तीन क्वेश्चंस मिलेंगे, तीनों में से कोई एक ही करना होगा। या तो ईमेल राइटिंग करिए, या आप जो है एडिटर ऑफ न्यूज़पेपर को जो है बताना चाहते हैं कि जो ईमेल के थ्रू क्या बताना चाहते हैं कि जो राइजिंग नॉइज़ पोल्यूशन है एरिया में, वो जो है वो उससे पब्लिक को अवेयर कराया जाए, ठीक है। इसमें ये फॉलोइंग पॉइंट्स को ले सकते हैं आप। और ऑप्शन भी है आपके पास, अगर आप ऊपर वाला नहीं करना चाहते तो रिपोर्ट राइटिंग कर दीजिए, जिसमें आप सोशल सर्विस एक्टिविटीज़ में जो है आप हैं, ठीक है, पार्ट हैं एक, तो सोशल सर्विस कैंप लगाया जा रहा है, उसके ऊपर आपको एक रिपोर्ट लगाना है या बताना है, ठीक है। इसमें जो है आपको बता देना है कि जो वेन्यू है, डेट ऑफ कैंप क्या है, अरेंजमेंट्स कैसी होंगी, एक्टिविटीज़ क्या होंगी, कंक्लूजन क्या होगा। अगर आप ये भी नहीं करना चाहते तो और पार्ट में एक और ऑप्शन है जिसको आप इंटरव्यू क्वेश्चंस की बात करेंगे तो film director whose documentary on women has just been release in visiting your college. तो आप कोई भी जो है डॉक्यूमेंट्री के ऊपर बता सकते हैं या फिर आप कुछ भी, मैंने एक आपको पैटर्न दे दिया कि यहाँ पर जो है इस तरह से आपको जो बताना है, ठीक है।
और जो है नेम ऑफ इंटरव्यू ले लेना है ये और ये ये, ठीक है। तो आप a film director whose documentary on women just has been released visiting your college, magazine secretary हैं आप, आप उसका इंटरव्यू लेना चाहते हैं, तो इन सब पॉइंट्स के हिसाब से जो है इंटरव्यू के क्वेश्चंस आपको टैग करने हैं, ठीक है। तो ये तीनों क्वेश्चन में से कोई एक ही करना था। तो सबसे पहले हम ईमेल राइटिंग की बात करें, जिसमें हमें raise awareness for rising air and noise pollution in Subhash Nagar, या जो भी आप नगर यूज़ करना चाहें वो लिख सकते हैं। पहले आप फ्रॉम एड्रेस लिखेंगे, टू एड्रेस लिखेंगे, फिर सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर स्टार्ट करके अपना जो भी डाटा है वो इसमें बता देंगे, ठीक है, इस मैसेज में आपके ईमेल में, ठीक है। कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, ये आपके ऊपर डिपेंड है कि कितना कम या ज़्यादा करना चाहते हैं। इसके और ऑप्शन में जो था जिसमें रिपोर्ट राइटिंग की बात की गई थी सोशल सर्विस कैंप के लिए, तो यहाँ पे डेट लिख देंगे किसके द्वारा जो है ये आप रिपोर्ट करवा रहे हैं। फिर अपना रिपोर्ट में जो भी आप लिखना चाहते हैं तो ये सारे रिपोर्ट में जो है आप लिख सकते हैं। इसके और ऑप्शन में एक और चीज़ थी जिसमें इंटरव्यू क्वेश्चंस बताने थे, जिसमें आपने जिससे किसी डायरेक्टर को ले रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप फिल्म डायरेक्टर का नाम बता देंगे, ठीक है, किसका इंटरव्यू ले रहे हैं, सक्सेस, एरिया ऑफ सक्सेस या रेपुटेशन बता देंगे, डेट, टाइम, टाइम वेन्यू बता देंगे, इंटरव्यू का ड्यूरेशन बता देंगे। तो ये सारे क्वेश्चंस के आंसर मैंने दिए हैं। जो जो क्वेश्चंस वहाँ पूछे गए हैं, व्यूज़ क्या होंगे, व्यूअरशिप क्या होगी, फीडबैक कैसा होगा, न्यू प्रोजेक्ट कौन से हैं, मैसेज फॉर यूथ क्या देना चाहेंगे, तो इस क्वेश्चंस को हमें बताने होंगे इस तरह से। Attempt any one of the following, तो स्पीच करिए, या तो आप स्पीच कर दीजिए, अगर आप स्पीच नहीं करना चाहते हैं वो भी अर्थ डे पर, ठीक है, तो आपके पास और ऑप्शन भी अवेलेबल है जिसमें आप कंपेयरिंग कर सकते हैं, ठीक है। कंपेयरिंग आपको किसके ऊपर करना है कि योगा डे पर, योगा डे के ऊपर आप कंपेयरिंग कर सकते हैं। इसमें भी आपको फॉलोइंग पॉइंट्स दिए गए हैं। अगर आप ये भी नहीं करना चाहते तो आपके पास थर्ड ऑप्शन भी है, एक्सपांशन ऑफ आइडिया। तो आपको किसके ऊपर आइडिया देना है, तो wise man has long car and short tongues, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इसके ऊपर आपको एक जो है एक्सपांशन ऑफ आइडिया देना है। सबसे पहले अगर स्पीच की बात करें तो अर्थ डे की स्पीच जो है हम बता सकते हैं, अर्थ डे की स्पीच, ठीक है, तो अर्थ डे की स्पीच जो है आप बता सकते हैं। इस स्पीच को जो है मैंने अपने तरीके से लिखा है, आप अपनी मर्जी से चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके और ऑप्शन जो है comparing for yoga day, comparing मैंने योगा डे कंपेयरिंग लिखे ना लिखे, योगा डे पे आप कंपेयर कर रहे हैं तो प्रेयर जो है आपका हो जाएगा, ठीक है। इसमें प्रेयर सॉन्ग लास्ट में ब्रैकेट में लिख देंगे, इंट्रोडक्शन लिख देंगे, उसके बाद में योगा डेमोन्स्ट्रेशन लिख देंगे और फैसिलेशन लिख देंगे। इसके बाद में जो है इसमें पेडिस्ट्रियल एड्रेस लिख देंगे और एनी अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं उनको आप मेंशन कर सकते हैं और वोट फॉर थैंक्स बता सकते हैं। इसके और ऑप्शन में है, अगर आप वो नहीं करना चाहते तो एक्सपांशन ऑफ आइडिया कर सकते थे, जिसमें था the wise man has long ears and short tongue, ठीक है। तो लॉन्ग ईयर्स है और शॉर्ट टंग है, तो यहाँ पर जो है, ओ सॉरी, यहाँ पे मैंने दिखाई नहीं दिया था, ईयर से कि कार से क्या लिखा था, ये ई है, लॉन्ग ईयर्स, ठीक है ना।
लॉन्ग ईयर्स है। अब यहाँ पर जो है आपको इसको कर देना है, यहाँ पर आपका ये वाला wise man has long ears, मतलब अच्छे कान होते हैं और उसकी जबान कम होती है। तो वाइज मैन जो है समझदार आदमी उसी को कहते हैं। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो पार्ट है उसकी बात करते हैं। नेक्स्ट पार्ट में आपसे क्या पूछा गया है, अटेम्प्ट एनी वन, इसमें भी आपको एक ही करना है, फिल्म और या फिर बुक रिव्यू के बारे में आपको जो है अपना रिव्यू देना है, फिल्म या book review. Write a review on film you have seen based on the following points. तो आप इसका रिव्यू लिख सकते हैं, या तो रिव्यू वाला क्वेश्चन करिए, या फिर और पार्ट में आप कर सकते हैं जो कि ब्लॉग राइटिंग है। ब्लॉग किसके ऊपर, नो से नो टू तम्बाकू के ऊपर। और इसके अलावा अगर आप ये नहीं करना चाहते तो एक ऑप्शन और है अपील करने के लिए, ब्लड डोनेशन के लिए। अपील करना आपको ब्लड डोनेशन के लिए, तो इनमें भी आप पॉइंट्स चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप जो है, मैंने जो है यहाँ पर रिव्यू एक डाला है कि पठान मूवी है उसके ऊपर रिव्यू है ये, उसमें जो है नेम है, ईयर ऑफ रिलीज़ है, प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, आप अपनी मर्जी से कुछ भी लिख सकते हैं। एग्जामिनर पढ़ता नहीं, बस आपको ये कॉलम बनाना और ये सही तरीके से बताना आना चाहिए, टेक्निकल एस्पेक्ट्स क्या हैं और इसकी थीम स्टोरी लाइन कैसी हो सकती है और माई ओपिनियन कैसा हो सकता है। इसको मैंने अपने हिसाब से ज़्यादा लिखा, आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। और मैं जो राइटिंग थी आपकी ब्लॉग राइटिंग जिसमें से नो टू तम्बाकू है, ये आप कर सकते हैं, तो ये भी आपका ब्लॉगिंग हो सकता है। तो इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। इसके अलावा जो है आप एक और ऑप्शन जो था उसमें, जिसमें आपको ब्लड डोनेशन कैंप के लिए और ऑप्शन जो दिया गया था, तो आप थर्ड वाला ऑप्शन भी कर सकते हैं। Student council invites you to blood donation camp, ठीक है। यहाँ पे ये डायग्राम छोटा सा बना देंगे, बाकी ये सारे पॉइंट्स को आप इसमें हाईलाइट कर देंगे और लास्ट में जो है यहाँ पे आप लिख सकते हैं वेन्यू और टाइम। सेक्शन फोर जो है लिटरेसी ग्रेन नॉवेल का जो है इसमें आ जाते हैं। Pick out the odd element from each group और गिव रीजंस। तो यहाँ पर जो है आपको ओड कौन सा लग रहा है, तो इसमें जो है ग्राहम ग्रीन जो है ये वाला ऑड है, क्यों है इसका रीज़न हमने दे दिया है। रीज़न क्या है ये समझ सकते हैं आप कि भैया ग्राहम ग्रीन क्यों लिया गया है ओड में, ठीक है। तो ये ओड क्यों है, तो इसका रीज़न क्या है, और यहाँ पर नोवेला है ऑड, ये इसका रीज़न क्या है। तो देखिए ग्राहम ग्रीन जो है ये ऑड है। Graham Greene was an English novelist, the other are the Indian writers, ठीक है। बाकी सब जो है देखिए अरुण जोशी है, विक्रम सेठ है और किरण नागरकर है। विक्रम ग्राहम ग्रीन जो है ये इंग्लिश राइटर है, बाकी जो है इंडियन राइटर्स हैं। नोवेला जो है, novella is a short novel होता है। नोवेला जो है ये शॉर्ट नोवेल होता है, और जो अलग है पोएम, थीम है, प्लॉट है, कैरेक्टर, ये सब क्या होते हैं, ये एलिमेंट ऑफ नोवेल होते हैं, ये एलिमेंट ऑफ नोवेल होते हैं। तो इस तरह से हमारा जो आंसर हो जाएगा करेक्ट। तो पहला और दूसरा आंसर इस तरह से आपको लिख देना है।
इसके बाद ध्यान रखना है कि सैंपल पेपर नंबर वन चल रहा है आपका ये इंग्लिश का, ठीक है। सैंपल पेपर नंबर टू भी आएगा, सैंपल पेपर नंबर थ्री भी आएगा। इस तरह से सैंपल पेपर नंबर सारे सब्जेक्ट के दिए जा रहे हैं। बायोलॉजी ऑलरेडी करा दिया गया है, तो बायो का जिसको भी देखना है वो आप देख सकते हैं। ऑलरेडी सैंपल पेपर एस पी वन इसका डाल दिया गया है, सैंपल पेपर नंबर वन करवा दिया हमने बायोलॉजी का। अभी आप इंग्लिश का सैंपल पेपर वन नंबर देख रहे हैं। फिजिक्स आएगा, केमिस्ट्री आएगा, आपका मैथमेटिक्स आएगा, जो भी सब्जेक्ट्स हैं आपके वो सारे के सारे आते रहेंगे। बस उनको पढ़ते रहिए। पाँच पाँच चार पाँच सैंपल पेपर्स आपको दे दिए जाएंगे। तो दो हज़ार चौबीस के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको पढ़ते हो तो आपके मैक्सिमम नंबर जो है आ जाएंगे। कम आप कंप्लीट करना है फॉलोइंग स्टेटमेंट को, तो to the two types of conflicts that the plot may have are. तो यहाँ पे क्या हो सकता है, टू टाइप्स, तो एक इंटरनल होता है और एक एक्सटर्नल होता है, ठीक है, ये हो गया। और the word picaresque is originated from, तो ये किससे है पिकरेस्क्यू, तो ये originated from Spanish word picaro, ठीक है, जिसका मतलब होता है टंग, सॉरी रफ, तो ये होता है आपका रफ। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन भी सही हो गया, सेकंड ऑप्शन भी सही हो गया। तो इस तरह से आपको आंसर लिखना है। बी पार्ट में जो है डिस्क्राइब करना है purpose of organising half yearly report programme of student council, तो इसमें जो है आपको आंसर लिखना है टू सर विद लव जो है उसके बेसिस पे आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हमने इसको एग्जाम आंसर दे दिया है। नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें आपको हाईलाइट करना है एक्सट्रैक्ट में, illustrate with the two examples from the extract, relationship between teacher and the student is highlighted. तो इसी से ही क्वेश्चन है, to love with the sir, to sir with love, तो इसी से आपको देना है, इसका आंसर भी हमने दे दिया है। नेक्स्ट पार्ट जो है इसमें आपका C option activity based on the around the world in eighty days जो है इससे लिया गया है। तो इसमें आपका Fox and Passepartout's traits include all the words in the answer, तो ये जो है आपको करने हैं, ठीक है, इन सभी को हमें यूज़ करना है। तो यहाँ पर जो है इसको यूज़ करके हमने बना दिया है। चूज़ द करेक्ट ऑप्शंस की बात करते हैं यहाँ पर, तो चूज़ द करेक्ट ऑप्शन में आपका जो है पहला है which among the following is not major character of the extract, तो इसमें से कौन मेजर कैरेक्टर एक्सट्रैक्ट का नहीं है ये आपको बताना है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और बेस्ट ऑप्शन जो है जेम्स स्ट्रैंड जो है इसमें जो है ये मेजर कैरेक्टर नहीं है किसका, एक्सट्रैक्ट का, तो सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट जो पार्ट है which of the following is not use as means of transport in the extract, extract में कौन सा ऐसा चीज़ है जिसको हम मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट के रूप में नहीं यूज़ कर रहे हैं, तो वो है हॉर्सेस। हॉर्सेस को हम जो है ट्रांसपोर्ट के रूप में जो है यूज़ नहीं कर रहे हैं एक्सट्रैक्ट, अकॉर्डिंग टू एक्सट्रैक्ट। अब डी पोर्शन जो है इसमें आपको complete the following giving reasons. Miss Morstan plans to meet Sherlock Holmes, ठीक है, और जो है Miss Morstan gives the reference of Mrs Kill Forester. तो इन दोनों के जो है हमें रीजंस देने हैं, रीजंस लिखने हैं इसके। पहला रीज़न ये रहा, सेकंड रीज़न ये रहा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपको write four five sentences about the meeting of Miss Morstan with Holmes, तो ये आपको बताना है। तो इसका आंसर ये रहा। तो इस तरह से आपका Solution कंप्लीट होता है। playlist आपके सामने आ रही है, इसको चेक करिए और इसमें सब कुछ अवेलेबल है जिसको आपकी रिक्वायरमेंट है। सारे सब्जेक्ट के पीडीएफ भी आप प्राप्त कर सकते हैं, सारे इंस्ट्रक्शंस मैंने बता दिए। Thank you very much, have a good.